हेलो फ्रेंड्स फ्रेंड्स मैं आज आपको chrysanthemum की अपडेट्स दूँगी और कुछ बातें भी शेयर करूँगी आपसे। जो मैंने रिसेंटली एक वीडियो शेयर किया था, उसका अपडेट भी है देखिए। ढेरों फ्लावर भी खिल रहे हैं और इसे लगाना फिर से मैं एक बार आपसे शेयर कर रही हूँ, क्योंकि बहुत लोग कमेंट कर कर पूछ रहे थे कि अभी से chrysanthemum खिलना स्टार्ट हो गए हैं मेरे यहाँ। जी फ्रेंड्स, अभी तो सीज़न बहुत ही अच्छी है और बहुत अच्छे अच्छे फ्लावर्स कटिंग लग सकती है, बीज से लगा जा सकता है और विंटर प्रिपरेशन जो हो रही है उसमें तो आप बहुत सारे कलेक्शंस ऐड कर सकते हैं। और chrysanthemum ऐसी है, कुछ जगहों पर साल भर रहता है हमारे यहाँ साउथ इंडियाज़ में। मैंने भी बहुत सारी जगहों पर देखी है, लेकिन हमारे यहाँ समर में नहीं रहती है। और जो लास्ट ईयर की प्लांट्स है और जो नया लगाना चाहते हैं तो कुछ टिप्स मैं आपको दूँगी जो मैं फॉलो करती हूँ। हमारे यहाँ बहुत सारे chrysanthemum की प्लांट पर कलियाँ भी आने लगी है, मैं दिखाती हूँ। और ये देखिए, मैंने लास्ट वीडियो में आप इसे लगाया था तो ये स्टैंड हो चुके हैं, लगभग लग चुके हैं। और कुछ ही दिन कटिंग्स लगाने के कुछ ही दिन के बाद ये बड़े हो जाएँगे। टिप आप थोड़ी सी पिंच कर दीजिएगा साइड से ये, और ब्रांचेस निकल कर आएँगे और बुशी सा हो जाएँगे। और जो मैंने कटिंग लगाए थे उसमें भी देखिए इस तरह के रनर्स जो है वो निकल रहे हैं। मैं आपको एक निकाल कर दिखाती हूँ। ये मैंने कटिंग से ही ग्रो किया था, फ्रेंड के यहाँ से लेकर आई थी। एक डेढ़ महीना हो गया और ग्रो भी हो रहा है, फ्लावर्स भी दे रहे हैं और साइड से रनर्स भी दिख रहे हैं। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर एक है और यहाँ पर एक है, मैं दिखाती हूँ देखिए। और इस तरह से जो है रनर्स जो है यहाँ पर निकलते रहते हैं। आप इस तरह से छोटी-छोटी जो बेबीज़ निकल कर आते हैं तो उसे भी आप ग्रो कर सकते हैं, रूट्स के साथ होते हैं। इसे मैंने बहुत लगा कर रखी हूँ इसी तरह से, जो फास्ट ग्रो होते हैं और जल्दी से फ्लावर भी देने लगते हैं। इसी तरह से मैंने लगाए हुए, जो लास्ट वीडियो में ही मैंने आपसे शेयर किया था कि छोटे-छोटे बॉटल्स में मैंने लगाए हुए थे, तो उनको मैंने लगाने के बाद देखिए ये कितने छोटे थे और कितने अच्छे से स्टैंड भी हो गए हैं और नए पत्तियाँ भी आने लगी हैं। एक्चुअली उनमें जगह नहीं था बॉटल में, तो साइड से वो बहुत ही बहुत छोटे थे, उसको ही मैंने निकाल कर लगा दिए। तो इस तरह से अभी बहुत सारे अच्छे मौसम है तो आप लगा सकते हैं। और ये लास्ट ईयर के प्लांट्स हैं मेरे, और इसमें साइड से देखिए इस तरह से निकल कर आते हैं, ये है रनर्स। और इसे भी मैं यहाँ से उखाड़ कर दिखाती हूँ आपको। यहाँ ये भी मैं लेकर लगाती हूँ, या ऊपर की टिप भी लेकर आप लगा सकती है। और ये सब देखिए पिछले साल की मेरी है। कुछ देखिए इस तरह से निकल कर आते हैं तो बहुत अच्छी सी इसमें भी रूट्स निकल कर आते हैं। तो बस इसे मिट्टी में दबा दो, हो जाएगा। और नहीं तो आप थोड़ी थोड़ी सी पिंच कर कर यहाँ से थोड़ी छोटी वाली ही लेना, बहुत अच्छी रहती है और जल्दी लग जाती है। तो बस यहाँ से पिंच कर लो, हमारे प्लांट की पिंचिंग भी हो जाएगी, आपकी कटिंग भी आ, मिल जाएँगे आपको ग्रो करने के लिए। वैसे कटिंग से ग्रो किया हुआ और पिंच किया बाद में आप पिंच वगैरह करेंगे तो बहुत अच्छी सी उसमें फ्लावर आने लगती है, मदर प्लांट से भी ज़्यादा। तो देखिए इसे वेल ड्रेन मिट्टी चाहिए जो मैंने मिट्टी लास्ट वीडियो में ही शेयर किया था। Thirty sand, thirty percent soil और फोर्टी परसेंट आप कौन सा भी फर्टिलाइज़र ऐड कर सकते हैं। तो बस देखिए ऊपर की जो टिप मैंने ली थी उसे थोड़ी सी ये पत्ती निकाल लें नीचे से, इस तरह से नीचे से पत्ती वगैरह हटा लें और बस इसे इस तरह से लगा लें। और लगाने के कुछ ही दिन के बाद इसमें रूट्स निकल कर आते हैं, बहुत ही जल्दी आसान से लगते हैं और फास्ट ग्रोथ इसकी होती है। ऐसी नहीं कि छोटी छोटी कटिंग बहुत दिन लगेगी ये लेंगी, जैसे हिबिस्कस और रोज़ प्लांट की कटिंग जो है वो थोड़ी सी धीरे से चलती है, लेकिन chrysanthemum ऐसी नहीं है, बहुत ही अच्छी सी फास्ट ग्रो होती है। मैं दिखाती हूँ, मैं ये देखिए कुछ दिन में लगाई थी और स्टैंड भी हो गए हैं। और कुछ ही दिन पहले यहाँ पर भी मैंने लगाई थी, वो मैं निकाल करके आपको दिखाती हूँ। लग भी चुके हैं, नए पत्तियाँ भी आने लगी हैं, बर्ड्स भी आने लगे हैं। देखिए कलियाँ कितनी अच्छी सी कलियाँ इसमें बनने लगी हैं। वैसे तो इस बार मैंने chrysanthemum की कुछ बहुत सारे कटिंग्स और कलर्स थोड़ी सी ऐड करने की कोशिश की है और कुछ मैंने कटिंग्स लिए तो उसका कलर भी मुझे अभी तक पता नहीं है, फूल खिलने का ही वेट कर रही हूँ मैं। तो इस तरह से थोड़ी थोड़ी छोटी छोटी सी कटिंग कहीं पर भी मिलते थे तो मैं ला कर लगा देती थी। तो देखिए इस तरह से ये सिंगल पेटल वाले वाइट वाले हैं और लगाने के कुछ ही दिन बाद देखिए कितनी छोटी सी कटिंग है और रूट्स भी निकल कर आए और नए पत्तियाँ भी इसमें आने लगी। तो देखिए आप बहुत जल्दी लगती है और बहुत आसान से लगती है, नहीं तो आप सैंड में लगा दीजिएगा और कुछ दिन के बाद आपसे रिपोर्ट कर दीजिएगा। बस इसे थोड़ी सी हल्की सी मिट्टी में हम दबा कर रख देंगे। तो बस थोड़ी सी मॉइस्ट रखें और ये ग्रो होने तक धूप में ना रखें, शेड एरिया में आप रख सकते हैं। तो हफ्ते भर में भी आपके प्लांट जो है वो रेडी हो जाएंगे और पंद्रह बीस दिन में तो इस तरह से बुशी भी हो जा हो जाते हैं। देखिए कितनी बुशी सी हो गई ये प्लांट। मैंने कुछ ही दिन पहले इसकी कटिंग लगाई थी और ये भी कटिंग लगाई थी मैंने और ये फ्रेंड के यहाँ से मैं लेकर आई थी और साइड से उसका भी बहुत सारे बेबीज़ निकल कर आए तो मैंने जगह जगह पर लगा दी। ये सब वही मैंने लगा दी है। कुछ ही दिन में मैं chrysanthemum की बहुत सारी पॉट जो है वो रेडी कर सकती हूँ। देखिए इस तरह से मैंने किए हैं, तो आप भी कर सकते हैं। और मदर प्लांट जो है वो अब मैं दिखाती हूँ, उसमें बहुत सारी कलियाँ बनने लगी हैं। तो देखिए कुछ ही दिन के, ये कुछ दिन के बाद की रिज़ल्ट है जब मैंने लगाई थी, ये चार पाँच दिन के बाद की जो स्टैंड हो चुकी है। और ये मदर प्लांट्स है सारे।
और उसमें कलियाँ बनने लगी है। ये आज का है और कुछ दिन पहले इसमें कलियाँ बहुत कम थी, देखिए अब कलियाँ कितनी ज़्यादा आने लगी हैं। तो पूरे अप टू जनवरी तक बहुत अच्छी सी ये खिलने लगते हैं फ्रेंड्स मेरे यहाँ तो। बहुत अच्छी सी इसमें फ्लावर आने लगती हैं। बस इसे अभी ठंड बढ़ते ही पत्तियाँ और कलियाँ खाने वाली कीड़े बनते हैं इसमें। बस उसी का रहता है, बाकी कुछ भी नहीं है। और ब्लैक छोटे छोटे कीड़े वगैरह लगती है, वो कुछ डैमेज नहीं करती है, लेकिन देखने में ख़राब करती है, ख़राब लगती है। बस इससे और कुछ भी मिलीबग्स ज़्यादा अटैक नहीं होती है, सिर्फ वो कलियाँ और पत्तियाँ खाने वाला ही ज़्यादा रहती है। अभी मैंने जो रनर निकाली थी उसको भी मैं यहीं पर लगा रही हूँ, तो कुछ ही दिन में ये भी स्टैंड हो जाएंगे। तो इस तरह से मैं छोटी छोटी सी लगा कर रखी हूँ और पॉट मुझे मिलते ही मैं वहाँ से निकाल कर लगा लूँगी। और ये देखिए इस तरह से मैं फंगस और कीड़ों से बचने के लिए थोड़ी सी इस तरह से क्लीन करते रहती हूँ हमेशा से। थोड़ी पत्तियाँ वगैरह पीली पड़ी हुई हो, पुरानी हो तो उसे कट कर कर निकाल देना है। मगर कीड़े से बचने के लिए आप कुछ नीम ऑयल वगैरह का सोप पाउडर का स्प्रे कर सकते हैं। उस, इस पर मेरा वीडियोस भी है और अभी रिसेंटली मैंने स्प्रे भी किया है क्योंकि छोटे छोटे जो कीड़े थे वो आने लगे थे, तो मैंने उसको स्प्रे करने के बाद वो क्लियर हो गए हैं। सोप वाटर से भी वो आसानी से भाग जाते हैं। बस इसे थोड़ी सी मेंटेनेंस लगती है और सब विंटर में तो ढेर सारे फ्लावर्स आपको दे दे सकती हैं। और ये सब मदर प्लांट्स हैं मेरे लास्ट ईयर के, बस इसी में रहने दिया है। और ये लाइट पिंक और वाइट में है सिंगल पेटल वाले, तो बहुत अच्छी सी ये ग्रो होने लगी है। इसी का पिंच कर कर मैं थोड़ी थोड़ी वहाँ यहाँ वहाँ लगा लिया है और इसको बुशी भी बनने दिया है और कुछ ही दिन में उसमें फ्लावर्स भी आने लगते हैं। तो बस फ्लावर का साइज़ भी अच्छा है और लास्ट ईयर ये सब कलर्स नहीं थे, इस बार मैंने ऐड कर दिया है। ये डार्क मेजेंटा वाली और ये वाइट वाली और थोड़ी येलो शेड वाली है और ऑरेंज वाली है। कुछ कलर्स धीरे धीरे मैंने थोड़ी सी ऐड कर कर रखी हूँ, बहुत अच्छी सी ग्रो हो गए हैं। तो आप भी थोड़ी सी ट्राई करिएगा, बहुत आसानी से आपके यहाँ भी बहुत सारी प्लांट जो है वो रेडी हो सकते हैं।